Prove that root two is an irrational number. तो पहले आप ये समझ लो irrational numbers होते क्या हैं, ओके। रैशनल नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिन्हें हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पी और क्यू दोनों इंटीजर्स हों और क्यू ज़ीरो के इक्वल ना हो, ओके। पहले आपको रैशनल नंबर के बारे में पता होना चाहिए, irrational numbers के बारे में पता होना चाहिए, तभी इस क्वेश्चन को आप समझ पाओगे, ओके। तो पहले रैशनल नंबर्स आप समझ लो एंड irrational numbers को समझ लो। तो रैशनल नंबर नंबर के लिए तीन कंडीशंस हैं। पहली बात, नंबर पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होना चाहिए। दूसरी बात, पी और क्यू दोनों को इंटीजर होना चाहिए, दोनों को इंटीजर होना चाहिए। और तीसरी बात, ये क्यू ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। मैं कुछ एग्जांपल्स देता हूँ। फॉर एग्जांपल, मैंने फाइव ओवर सेवन लिखा, तो ये पी अपॉन क्यू की मैंने फॉर्म में लिखा हुआ है, मतलब कोई नंबर न्यूमरेटर में, कोई नंबर डिनोमिनेटर में, और ये दोनों ही नंबर्स इंटीजर्स हैं, फाइव भी इंटीजर है, सेवन भी इंटीजर है। और तीसरी कंडीशन, जो नंबर डिनोमिनेटर में लिखा है ये ज़ीरो नहीं है या ज़ीरो के इक्वल नहीं है। अगर मुझे और एग्जाम्पल्स देने हो तो मैं दे, बोल दे सकता हूँ माइनस थ्री अपॉन एट। यहाँ माइनस थ्री और एट दोनों ही इंटीजर्स हैं, मैंने इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में भी लिखा है, और जो नंबर नीचे लिखा है मतलब डिनोमिनेटर ये ज़ीरो के इक्वल नहीं है। तो ऐसे नंबर्स को हम रैशनल नंबर बोलते हैं, ओके। मान लेते हैं वन पॉइंट सिक्स लिखा है, तो ये भी रैशनल है क्योंकि वन पॉइंट सिक्स को आप सिक्सटीन अपॉन टेन लिख सकते हो। अभी ये पी अपॉन क्यू की फॉर्म में आ चुका है, सिक्सटीन एंड टेन दोनों ही इंटीजर्स हैं और जो नंबर डिनोमिनेटर में है ज़ीरो नहीं है, ओके। अच्छा, ज़ीरो भी एक रैशनल नंबर है क्योंकि ज़ीरो को आप ज़ीरो अपॉन वन लिख सकते हो। अब ये पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है, दोनों ही नंबर इंटीजर्स हैं और जो नंबर नीचे लिखा है ये ज़ीरो नहीं है, ओके। ऊपर का नंबर ज़ीरो है लेकिन नीचे नंबर ज़ीरो नहीं है। जो नंबर इस फॉर्म में ना लिखे जा सकें उन्हें irrational बोलते हैं। इनके एग्जाम्पल्स में आप root two, root three, root five लिख सकते हो। तो आप देखो root 2 यहाँ पर है भी, root 2 irrational है, तो बस इस बात को प्रूव करना है कि ये नंबर irrational होगा, root 2 irrational होगा। आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो root 2 को irrational प्रूव करना है, हम इसे कॉन्ट्रडिक्शन मेथड से प्रूव करते हैं। कॉन्ट्रडिक्शन मेथड में ये होता है कि है ये irrational लेकिन हम मान लेते हैं इसे रैशनल, और रैशनल मानने के बाद इसके अंदर रैशनल वाली प्रॉपर्टीज़ ढूंढते हैं। अगर मिल गई तो ये वाकई में रैशनल है, अदरवाइज़ ये irrational है। तो अब मैं शुरू करने वाला हूँ, यहाँ से आपको समझना है कि एग्जाम में करोगे कैसे इसे आप। तो सबसे पहले आप लिखो कि हमने root 2 को मान लिया है rational, so let root two be rational number, okay. अब हर वो नंबर जो रैशनल होता है इसे आप पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो, मतलब अगर root 2 रैशनल है तो इसे आप पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो, जहां पी और क्यू को प्राइम इंटीजर्स हैं, where P and Q are co prime integers. Integers की मीनिंग आप समझ चुके हैं, लेकिन को प्राइम इंटीजर्स का मतलब क्या होता है?
को प्राइम इंटीजर्स का मतलब होता है पी और क्यू में कुछ कॉमन भी नहीं है। ओके, फॉर एग्जाम्पल मैंने फोर अपॉन सिक्स लिखा तो फोर अपॉन सिक्स में टू कॉमन है बिकॉज टू फोर को भी डिवाइड कर सकता है और सिक्स को भी डिवाइड कर सकता है। तो पहले आप इसको रिड्यूस कर लो, फोर अपॉन सिक्स को रिड्यूस करने पर टू अपॉन थ्री मिलेगा। तो ये टू अपॉन थ्री में क्या है, टू इंटीजर है, थ्री इंटीजर है और टू अपॉन थ्री में कुछ भी कॉमन नहीं है, मतलब ये को प्राइम इंटीजर्स है। तो जब दो नंबर्स में कुछ भी कॉमन ना हो, कोई कॉमन फैक्टर ना हो, तो उन्हें हम को प्राइम बोलते हैं। आई होप मेरी बात समझ में आ चुकी है। तो root 2 एक रैशनल नंबर मैंने मान लिया है, root 2 एक रैशनल नंबर है। अगर ये रैशनल है तो मैं इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूँ, क्योंकि हर rational number P upon Q की फॉर्म में लिखा जा सकता है। यहाँ पर पी और क्यू दोनों इंटीजर्स होते हैं, प्लस ये को प्राइम होते हैं, मतलब इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता है, और जो डिनोमिनेटर है मतलब क्यू, ये जीरो के इक्वल नहीं हो सकता है, ठीक है ना। चलिए, तो root 2 की वैल्यू पी अपॉन क्यू है, राइट। अब आप इसमें क्या करो, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो, ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, आप दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो, राइट। तो root 2 का स्क्वायर करने पर आपको टू मिलेगा, पी का स्क्वायर करने पर आपको पी स्क्वायर मिलेगा और क्यू का स्क्वायर करने पर आपको क्यू स्क्वायर मिलेगा। ये क्यू स्क्वायर अगर लेफ्ट साइड में जाएगा तो टू को मल्टीप्लाई करेगा तो आपको मिलेगा two Q square is equals to P square. आप ध्यान से देखो, ये नंबर क्यू कोई इंटीजर है, क्यू की वैल्यू वन टू थ्री या minus one minus two minus three minus four कुछ भी हो सकती है, राइट। और उस पर स्क्वायर भी लगा हुआ है, देन टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये जो भी नंबर होगा ना, ये पूरा नंबर टू से डिविजिबल होगा। अगर आपको समझना है तो क्यू की वैल्यू कुछ मान सकते हो। मान लेते हैं आपने क्यू को थ्री मान लिया, तो थ्री का square nine, nine two times eighteen, देखो एटीन टू से डिविजिबल है। आप क्यू की वैल्यू कुछ भी मान लो, जो फाइनल नंबर होगा वो टू से डिविजिबल ज़रूर होगा, क्योंकि मैंने टू से मल्टीप्लाई कर रखा है। तो अगर ये नंबर टू से डिविजिबल है तो इसके इक्वेट मैंने किया हुआ है पी स्क्वायर को, मतलब पी स्क्वायर भी टू से डिविजिबल है। तो इसको देखकर हमको ये पता चला कि P square is divisible by two, right. समझ गए ना। ये दोनों नंबर आपस में इक्वल हैं, तो अगर ये टू से डिविजिबल तो ये भी टू से डिविजिबल, क्योंकि इसकी वैल्यू एटीन तो इसकी वैल्यू भी एटीन होगी। आई होप समझ में आ गया। अब अगर पी स्क्वायर टू से डिविजिबल है तो पी भी टू से डिविजिबल होगा, P is also divisible by two. ये क्यों? आप किसी भी नंबर का स्क्वायर बताओ जो टू से डिविजिबल है। फॉर एग्जांपल आप बोलोगे आ, सर फोर का स्क्वायर टू से डिवाइड हो जाता है, तो बेटा फोर भी टू से डिवाइड हो जाता है। आप बोलोगे सर सिक्स का स्क्वायर टू से डिविजिबल है, तो देखो सिक्स भी तो टू से डिविजिबल है। आप बोलोगे सर एट का स्क्वायर टू से डिविजिबल है, तो एट भी तो टू से डिविजिबल है। तो अगर किसी नंबर का स्क्वायर टू से डिविजिबल होता है तो वो नंबर खुद भी टू से डिविजिबल होता है। अब अगर पी टू से डिविजिबल है तो इसका मतलब क्या होगा, पी की वैल्यू शायद टू होगी या फोर होगी या सिक्स होगी या एट होगी या टेन होगी, लेकिन जो कुछ भी होगी ना वो टू इंटू समथिंग होगी। तो मैं मान लेता हूँ it is two into C for some integer C.
for some integer c. Okay, अब इसमें स्क्वायरिंग कर दो आप दोनों तरफ, ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो जब आप दोनों तरफ स्क्वायरिंग करोगे ना तो p का स्क्वायर बन जाएगा p स्क्वायर एंड टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर और ये है सी स्क्वायर। आई होप मेरी बात क्लियर हो गई। अब पी स्क्वायर की एक वैल्यू आपके पास पहले से है, ज़रा उठ, उसे उठा कर लाओ। क्या थी पी स्क्वायर की वैल्यू? थी टू क्यू स्क्वायर। तो पी स्क्वायर की जगह पर आप लिखो two Q square, two Q square is equals to four C square. अब दोनों दोनों साइड आप टू से डिवाइड कर दो, तो इसे टू से डिवाइड करोगे तो क्यू स्क्वायर मिलेगा, इसे टू से डिवाइड करोगे तो टू सी स्क्वायर मिलेगा। अब इसे देखो, ये number two into C square है ना, तो सी की वैल्यू कुछ भी मान लो, वन टू थ्री फोर कुछ भी मान लो, minus one minus two minus three कुछ भी मान लो, तो ये नंबर पूरा जो रिजल्ट है ना टू से डिविजिबल ज़रूर होगा। ओके, चलो फाइव मान लेते हैं, फाइव का square twenty five, twenty five two times fifty, तो फिफ्टी टू से डिवाइड डिविजिबल है ना। अब इसी का ठीक इक्वल है क्यू क्यू स्क्वायर, मतलब क्यू स्क्वायर भी टू से डिविजिबल है, Q square is divisible by two. थोड़ी देर पहले बता चुका हूँ, अगर किसी नंबर का स्क्वायर टू से डिविजिबल होता है तो वो नंबर भी टू से डिविजिबल होता है, मतलब Q is also divisible by two. अब देखो क्यू टू से डिविजिबल है और पीछे पेज में बता चुका हूँ मैं पी टू से डिविजिबल है, पी भी टू से डिविजिबल है और क्यू भी टू से डिविजिबल है। इसका मतलब पी और क्यू दोनों टू से डिविजिबल हैं। इसका मतलब पी और क्यू का कॉमन फैक्टर बन गया टू। अगर पी और क्यू दोनों टू से डिविजिबल हैं तो पी और क्यू का कॉमन फैक्टर टू है, टू दोनों को डिवाइड कर सकता है। लेकिन हमने तो ये माना था कि ये को प्राइम इंटीजर्स हैं, मतलब इनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए, लेकिन मिल गया ना कॉमन फैक्टर, तो आप बोलोगे as P and Q have a common factor two, common factor two, तो हमारा अजम्पशन गलत हो गया। देखो जी, हमने क्या माना था कि root two rational number है। अगर रैशनल नंबर है तो जब मैंने इसको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा था, जहाँ पी और क्यू को प्राइम इंटीजर्स थे और क्यू जीरो के इक्वल नहीं था, तो ये सारी प्रॉपर्टी सही निकलनी चाहिए थी, लेकिन एक प्रॉपर्टी गलत निकल आई। ओके, पी और क्यू को मैंने माना को प्राइम इंटीजर्स, बट निकले नहीं है को प्राइम इंटीजर्स, इसका मतलब मेरा अजम्पशन ही गलत था। इसी तरह से आप root three, root five, root seven किसी को भी इरेशनल प्रूव कर सकते हो। इसके आगे बस आपको ये लिखना होता है कि hence our assumption is wrong, hence our assumption is wrong. और root 2 जिसे आपने थोड़ी देर के लिए मान लिया था रैशनल, वो एक्चुअल में रैशनल नहीं है, it is irrational number. I hope you are getting it. If there is any confusion please let me know, please write in the comment section. Thank you.